बिजली विभाग के संविदा कर्मचारियों ने भी किया कार्य का बहिष्कार। हड़ताल के चलते जिले भर में अब उत्पन्न हो सकता है बिजली संकट। मध्य प्रदेश विद्युत कंपनियों के विभिन्न संगठनों द्वारा किए जा रहे आंदोलन को संविदा कर्मचारियों ने श्योपुर कलेक्टर, पुलिस अधीक्षक और बिजली विभाग के महाप्रबंधक को ज्ञापन सौंपते हुए बिजली विभाग के आउटसोर्स कर्मचारियों की हड़ताल को आज से पूर्ण समर्थन प्रदान कर दिया है। बता दें कि दिनांक इक्कीस जनवरी 2023 से संविदा एवं आउटसोर्स कर्मचारियों की जायज मांगे जो लंबे समय से लंबित चल रही आ रही हैं, उनका निराकरण न होने पर की जा रही कार्य बहिष्कार हड़ताल का मध्य प्रदेश संविदा ठेका श्रमिक कर्मचारी संघ इटक ने भी पूर्ण समर्थन कर दिया है। जहां दिनांक तेईस जनवरी 2023 को मध्य प्रदेश संविदा ठेका श्रमिक कर्मचारी संघ इंटक के प्रदेश अध्यक्ष एल के दुबे की अध्यक्षता में प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग में निर्णय लिया गया। मध्य प्रदेश विद्युत कंपनियों में विभिन्न संगठनों द्वारा संविदा एवं आउटसोर्स कर्मचारियों की जायज मांगे पूरी नहीं होने तक वहीं शासन प्रशासन से मांग करता है कि संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण भाजपा जनसंकल्प 2013 के वादे अनुरूप अनुभाव के आधार पर आउटसोर्स कर्मचारियों का संविलियन अथवा संविदा पर नियोजित किया जाए एवं पुरानी पेंशन बहाल करने हेतु अतिशीघ्र आदेश प्रसारित किया जाए। यदि शासन प्रशासन द्वारा इस संबंध में शीघ्र निर्णय नहीं लिया जाता है तो कार्य बहिष्कार के कारण आम जनता को होने वाली विद्युत से संबंधित समस्याओं की पूर्ण जवाबदारी शासन प्रशासन की होगी। श्योपुर से संवाददाता गोविंद गर्ग की रिपोर्ट।
था और किस मामले को लेकर आपने यहाँ कलेक्टर और एसपी को ज्ञापन दिया है?
विगत छः तारीख से हम लोगों का चरणबद्ध आंदोलन था ये आउटसोर्स और संविदा कर्मचारियों का, जिसमें तीन चार प्रमुख मांगे थी, जिसमें आउटसोर्स का संविलियन, संविदा कर्मियों का नियमितीकरण और पुरानी पेंशन बहाली। इन सभी मांगों के लिए चरणबद्ध आंदोलन जारी था, जिसमें आउटसोर्स की तरफ से 21 तारीख से आंदोलन को शुरुआत की गई थी। लेकिन जब दो दिन बीत जाने के बाद भी शासन प्रशासन द्वारा किसी प्रकार की वार्तालाप नहीं की गई और न कोई सकारात्मक परिणाम निकला, तो कुछ संगठन जैसे इंटक और फोरम द्वारा इस आंदोलन को अपना समर्थन देते हुए कल से इस आंदोलन को चरणबद्ध तरीके से वापस चालू रखा जाएगा। इसी समर्थन का हम लोग ज्ञापन देने आज कलेक्ट्रेट और एसपी साहब के पास आए हैं और ज्ञापन दिया है।
यानी संविदा कर्मचारी भी अब आउटसोर्स कर्मचारी के साथ मैदान में उतर चुका है।
बिल्कुल मैदान में उतर चुका है, कंधे से कंधे मिलाकर जब तक मांगी पूरी नहीं हो जाती तब तक हम लोग डटे रहेंगे।